Hello students, स्वागत है आप सभी का science and fun 9th 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो जैसे कि मैंने class 9th वालों के लिए people as a resource already start कर लिया था और हमने इसका लेक्चर नंबर 1 भी पूरा कर लिया था। आज है लेक्चर नंबर 2 की बारी, जहां हम इस पूरे चैप्टर को कर देंगे खत्म और साथ ही साथ हम इसके करेंगे NCERT क्वेश्चंस। लेकिन वो शुरू करने से पहले थोड़े से फ्लैशबैक में जाते हैं, एक बार दोबारा से जितना भी चैप्टर हमने लेक्चर नंबर 1 में किया है उसे रिकॉल कर लेते हैं। तो मैंने आपको लेक्चर नंबर 1 में बताया था कि एक रिसोर्स होता है वो चीज जो आपकी नीड्स को करती है सेटिस्फाई। लेकिन यहाँ हम इस चैप्टर के अंदर एक इंसान, एक ह्यूमन बीइंग, एक पीपल को क्या बना देते हैं, रिसोर्स। आसान तो नहीं है, जैसे कि हम किसी भी, किसी भी थिंग में इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो इन्वेस्टमेंट हमें रिटर्न्स देती है। सेम टू सेम हमें एक इंसान को एक रिसोर्स बनाने के लिए उसमें करनी पड़ती है इन्वेस्टमेंट। और जिस तरीके से एक चीज में इन्वेस्टमेंट की हुई रिटर्न्स दे रही है, सिमिलरली जब हम किसी ह्यूमन बीइंग में इन्वेस्ट करेंगे तो वो भी हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगी। हम एक ह्यूमन बीइंग में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं in the form of education, in the form of health, जिसके अंदर स्किल्स एंड ट्रेनिंग डेवलपमेंट भी आती है। और जैसे कि एक घर, जब एक, एक you know खाली घर में पूरा सामान, लोग आ जाते हैं, वो एक हाउस से होम बन जाता है। ऐसे एक इंसान में अगर एजुकेशन यानी कि लिटरेसी, हेल्थ अच्छी कर दे तो वो भी पूरे देश के लिए एक असेट बन जाता है, क्योंकि वो अपने देश को देता है रिटर्न्स। साथ ही साथ हमने ये देखा कि क्या रोल प्ले करती है एजुकेशन एक ह्यूमन बीइंग के लाइफ में और क्या रोल प्ले करती है हेल्थ एक ह्यूमन बीइंग के लाइफ में। ये आपको अगर बहुत अच्छे से समझना है तो इसी चैनल पे मेरा पिछले लेक्चर जाके देखिए और समझिए, और अगर उस लेक्चर में से कोई भी डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए। साथ ही साथ हमने देखा कि एक्टिविटीज, इकोनॉमिक एक्टिविटीज के बारे में, तो वो दो टाइप की थी, एक थी मार्केट एक्टिविटी, एक थी नॉन मार्केट एक्टिविटी। और हमने और एक्टिविटीज के बारे में जो पढ़ा वो थी प्राइमरी यानी कि agriculture and related sector, secondary यानी कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, टर्शरी यानी कि सर्विस सेक्टर के बारे में। साथ ही साथ मैंने आपको उसमें जितने भी क्वे-, ये मैं बहुत बार बोल रही हूँ ना वर्ड, जितने भी क्वेश्चंस उस टॉपिक से आ सकते थे वो मैंने आपके साथ पूरे के पूरे डिस्कस भी कर लिए थे।
आज का टॉपिक छोटा रहेगा क्योंकि बचा है सिर्फ और सिर्फ अनएम्प्लॉयमेंट सेक्शन, और इसीलिए मैं साथ में लेके आई हूँ NCERT क्वेश्चंस भी, जिससे आप अपनी बुक के, अपनी NCERT के क्वेश्चंस भी सॉल्व कर पाएंगे और उसके आंसर्स भी you know आपके स्कूल में मिलते हैं, हेल्प कर पाएंगे इस चीज़ के लिए। तो चलिए let's begin. Okay, are you guys ready? करें शुरू? चलिए चलिए let's begin our chapter people as a resource, lecture number 2, unemployment. हाँ, यस, अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है बच्चों बेरोजगारी। अब मुझे एक सवाल आपसे पूछना है जो आप कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे कि आर यू गाइज अनएम्प्लॉयड? सारे नाइन्थ के बच्चे मेरे सामने होंगे, ऑब्वियसली बात है, कोई टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ का इतना वेला तो होगा नहीं जो ये लेक्चर देख रहा होगा। तो आप लोग मुझे बताइए कि क्या आप अनएम्प्लॉयड हैं? आर यू गाइज अनएम्प्लॉयड? जल्दी से I want answers. Are you guys unemployed? Okay, तो students are writing yes ma'am, students are writing yes. सिर्फ एक बच्चे ने ना बोला है अभी तक। तो बेटा जी no, you are not unemployed. ना तो आप एम्प्लॉयड हैं ना ही आप अनएम्प्लॉयड हैं, क्योंकि ये जानने के लिए आपको इसकी डेफिनेशन को समझना पड़ेगा। अनएम्प्लॉयमेंट एक ऐसी सिचुएशन होती है जहां एक पर्टिकुलर पर्सन जॉब करना चाहता है, काम करना चाहता है, लेकिन उसे काम मिल नहीं रहा होता। ऐसी सिचुएशन को हम बोलते हैं अनएम्प्लॉयमेंट। क्लियर है बेटा? ऐसी सिचुएशन जहां पे हम काम करना चाहते तो हैं लेकिन हम कर ही नहीं पा रहे, तो वो हो गई आपकी अनएम्प्लॉयमेंट। क्लियर है बेटा? तो अगर हम इसको पढ़ें, when a person is actively seeking a job, जब एक पर्सन एक्टिवली जॉब ढूंढ रहा है but is unable to get employed, लेकिन उसे काम नहीं मिल रहा है, then he is called unemployed person. तब उसे कहेंगे unemployed person. People in the working age, अच्छा तीन कैटेगरी होती है एजेस की, जीरो टू फोर्टीन होती है चाइल्ड एज, फिफ्टीन टू फिफ्टी नाइन होती है वर्किंग एज जहां एक इंसान काम करता है। अच्छा हाँ, ये नहीं है चौदह साल से कम का बच्चा काम करना चाह रहा है, उसे काम नहीं मिल रहा है तो वो अनएम्प्लॉयड है, नो, वर्किंग एज का होना चाहिए। देन सिक्सटी प्लस आपका हो गया सीनियर सिटीजन वाला।
ठीक है, तो भैया यहाँ पे वर्किंग एज में only can be termed as unemployed if any one of them is without a gainful employment, अगर उन्हें काम नहीं मिल रहा है तो। Additionally if a person voluntarily does not want to work, he cannot be termed as unemployed. अगर कोई इंसान 14 से फिफ-, अ, 15 से 59 में भी आता है लेकिन वो काम करना नहीं चाहता, मेरे बहुत सारे अभी फ्रेंड्स हैं जो अभी तक जिनकी शादी भी नहीं हुई है, कोई जॉब भी नहीं कर रहे हैं, बस एंजॉय कर रहे हैं, तो वो लोग या तो काम करना चाहते ही नहीं है, वरना यार मिल ही जाता, मैं 27 साल की हूँ, काम तो मिल ही जाएगा, इतना तो पढ़ लिख लिए होंगे, लेकिन वो काम करना नहीं चाहते हैं तो वो भी अनएम्प्लॉयड नहीं कहलाएँगे। तो सिंपल सा सार इन बातों का निकल के आता है, ऐसा पर्सन जो काम ढूंढ रहा है, काम करना चाहता है, काम ढूँढने के लिए मेहनत कर रहा है, लेकिन उसे काम नहीं मिल रहा है, तब वो कहलाएगा unemployed person. Okay, now there are type of unemployments बेटा, just a second. <coughs> Hmm, you know there are, अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट की, क्योंकि यहाँ से ही क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें तो बेटा आपको पता है कि आपके दो रीजन्स होते हैं, एक होता है रूरल एरिया यानी कि विलेजेस वगैरह, और एक होता है अर्बन एरिया यानी कि शहर, राइट। अब रूरल एरिया में दो मेजर टाइप की अनएम्प्लॉयमेंट्स पाई जाती हैं, एक होती है सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट और एक होती है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। इसे हम प्यार से हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी कहते हैं क्योंकि ये हिडन इन नेचर होती है, अभी समझाएँगे। अर्बन एरियाज में एक ही तरीके की, अ, अनएम्प्लॉयमेंट होती है और वो है एडुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट। <coughs> ठीक है मेरा बच्चा, तो ये आपका पूरा फ्लो चार्ट हो गया, क्योंकि एग्जाम में आ जाता है कि which type of unemployment is more prevalent in urban areas, explain. तो वहाँ आपको तीनों नहीं, सिर्फ एडुकेटेड एक्सप्लेन करनी पड़ेगी। Which type of unemployment is prevalent in rural areas, explain, दोनों करनी, इसलिए आपको बाइफर्केट करके बताया। चलो अब सबसे पहले हम सीजनल के बारे में पढ़ लेते हैं। सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, जैसा कि नाम कह रहा है, ये पिक्चर में मत जाओ, ये पीपीटी बनाने वाले भैया मजे ले लेते हैं। जैसे कि नाम कह रहा है this type of unemployment is seasonal in nature. Seasonal in nature का मतलब है यहाँ पे ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है, एक पर्टिकुलर सीजन में एक इंसान काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है, you know मजदूरी कर रहा है, लेकिन एक सीजन में वो आराम कर रहा है। यहाँ सीजन से मतलब समर विंटर ऐसा नहीं है, यहाँ सीजन से मतलब है उस फार्मिंग। रूरल एरियाज में more, uh, most recurring employment is farming, agriculture. Agriculture is seasonal in nature. आप कोई भी क्रॉप उगा रहे हो, उसका एक बोने का और एक हार्वेस्ट करने का समय होता है, उसके आगे पीछे फार्मर क्या करेगा, खाली। तो this type of unemployment is known as seasonal unemployment. This type of unemployment is more prevalent in rural areas. The farming cycle is seasonal, season based. There are certain months जहाँ पे तो बहुत बिजी होता है एक फार्मर, लेकिन there are many other months जहाँ पे एक फार्मर जो होता है वो खाली बैठा रहता है, विदाउट अ वर्क होता है। तो this is known as seasonal unemployment because agriculture is seasonal in nature. Agriculture is seasonal in nature. Okay. Now, hidden unemployment, छुपी हुई अनएम्प्लॉयमेंट। इस सिचुएशन में एक पर्टिकुलर पर्सन दिखता तो है काम कर रहा है, लेकिन वो काम नहीं कर रहा होता है। वो दिख रहा है कि काम कर रहा है, नजर आएगा आपको काम कर रहा है, लेकिन एक्चुअल में वो अपना फुल पोटेंशियल नहीं डाल रहा है। This type of unemployment is also more prevalent in rural areas. To understand this, example लेते हैं। पर्टिकुलर एक फील्ड है फार्म की जहां आठ आदमी काम कर रहे हैं। ऑल ऑफ देम, वो सभी के सब अपनी ही फार्म पे काम कर रहे हैं। The size of the farm makes it possible to be efficiently managed by five person. जो फार्म है वो पांच लोगों के काम से भी हो सकता है। आप एक बात बताओ, एक पर्टिकुलर फील्ड है, उस पर्टिकुलर फील्ड में अगर, अगर सौ क्विंटल गेहूं उग रही है और वो पांच जने कर सकते हैं, उसमें आठ लगा दोगे तो क्या वो सौ की दो सौ कर देगा, सौ की एक सौ दस कर देगा? नहीं। अब आप में से कुछ बच्चे बोलेंगे मैम टाइम बचेगा। अरे यार, एक फार्मर की ऑलरेडी सीजनल एक्टिविटी है, वो टाइम बचा के करेगा क्या? खाली तो बैठेगा, चारपाई पे मंजे पे ही तो लेटेगा। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? बस वही वाली बात है, सेम बात है, हिडन। अब वो जो rest of the three persons है वो उठ के किसी और के फार्म पे जाए, काम करे, उनको क्या मिलेगी? वेजेस मिलेगी, दिहाड़ी मिलेगी, वो पैसों से कंट्रीब्यूट ज्यादा कर पाए।
सही कह रही हूँ? चलो, तो the extra 3 persons are not contributing towards any growth in productivity. They are working because they have no other gainful employment. है ही नहीं। Their potential could have given better results if utilized elsewhere. Similarly, situation can also be seen in some family owned shops, जहाँ पे सारे के सारे फैमिली मेंबर्स एक ग्रोसरी शॉप में बैठे होते हैं और वो बैठे रहते हैं, एक एक करके बारी लगाते हैं, अरे यार कहीं और काम कर लो, पैसे कमा लो, कंट्रीब्यूट ज्यादा कर दो। नहीं, this is known as hidden disguise unemployment. Exam में आएगी तो एग्जाम्पल के साथ समझा देना, 5 नंबर में भी आ सकती है। चलो अब आती है हमारी तीसरी टाइप की unemployment, that is educated unemployment. आप कहोगे मैम ये कैसी अनएम्प्लॉयमेंट है, एडुकेटेड होके भी अनएम्प्लॉयड होना? यस, बहुत सारे शहरों में ऐसा होता है कि लोग पढ़े लिखे तो होते हैं, डिग्री ले लेके घूम रहे होते हैं, 10th पास है, 12th पास है, ग्रेजुएट्स है, पोस्ट ग्रेजुएट्स है, लेकिन उन्हें काम नहीं मिल रहा है। मिलता है तो उनको लगता है हमने बहुत पढ़ाई की हुई है, हम तो और ऊपर काम पे लग सकते हैं, और वो ऊपर काम आता ही नहीं है। तो the problem of unemployment among the educated youth is very high in urban areas. Nowadays, even highly educated youths like graduates, postgraduates are unable to find a job. Some analysts suggest that most of the highly educated youth do not possess, uh, employability, but most of the analysts say that it is because of demand and supply gap. Demand supply gap का मतलब क्या होता है? Demand of labor is less and supply of labor is more. हमने ये पढ़ा है, lab-, labor is abundant in nature. The story of village Palampur में हमने पढ़ा है, the labor is abundant in nature. तो just because of that supply is greater than demand, ये सिचुएशन अराइज हो जाती है। क्लियर है? पक्का? कुछ समझ नहीं आया अभी तक तो पूछ लो। हम्म, इसके बाद एक और टर्म समझा देती हूँ, पता नहीं वैसे आती नहीं है लेकिन फिर भी समझा देती हूँ। Under employment. Under employment it is a situation in which a person is working less than his or her capabilities. Now what does that mean? For example, एक टीचर है, एक टीचर पढ़ा सकता है या सकती है suppose to be like seven hours a day, eight hours a day, लेकिन because of family duties, because of his और हर किड्स, वो दो घंटे तीन घंटे की क्लास ले रहा है या ले रही है, तो that situation will be considered as under employed, यानी कि वो और काम भी कर सकती है लेकिन because of other responsibilities वो काम नहीं कर पा रही है, तो वो सिचुएशन होगी अंडर एम्प्लॉयमेंट, कि एक पर्सन विजिबली वर्किंग है लेकिन वो पार्शियली वर्किंग है, पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं, फुली एम्प्लॉयड नहीं है। ठीक है, तो एग्जाम में आ सकता है इसलिए तुम्हें बता दिया, टिप समझ लो, तुम्हें ये ना लगे हम पार्शियल करके पढ़ाते हैं, ओके, कि पेड बैच मैम ये यूट्यूब पे ये ना बाबा ना, हम लोग टीचर लोग हैं, हमारी ऑनेस्टी है कि हम लोग बिल्कुल वैसा ही पढ़ाएँगे जैसा हमारे अंदर से निकलेगा। हम ये नहीं सोचेंगे कि भैया हमारा पेड बैच है या हमारा रिकॉर्डेड बैच है। मैंने आपको यही बताया, सबसे बड़ा जो डिफरेंस हमारे पेड बैच और रिकॉर्डेड बैच में है वो ये है कि वहाँ हम रेगुलर बेसिस पे मिल रहे हैं, एक फिक्स टाइम पे मिल रहे हैं, लाइव मिल रहे हैं, टेस्ट हो रहे हैं, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव, हैंड रेस करके बच्चा मुँह से डाउट पूछ सकता है। यहाँ आप कमेंट्स में लिखते हो पता नहीं कब देखा जाता है, कब रिप्लाई आता है। तो वहाँ कंपैटिबिलिटी, वहाँ मिलना जुलना, वहाँ you know doubt sessions, assignments, test, hand written notes, इन सब की फैसिलिटीज थोड़ी फ्रीक्वेंट और ज़्यादा है, बस ये डिफरेंस। तो आप लोग भी अगर हमारे पेड बैच में इनरोल करना चाहते हैं तो there is a batch named Newton's batch on our science and fun app, वहाँ आप जा सकते हो। अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ या इस चैनल पे जिस जिसका भी पढ़ाया हुआ पसंद आता है आप बैच परचेज कर सकते हो। हज़ार ग्यारह सौ रुपये का बैच है पूरे साल का, जहाँ पे आपको math, science, English, SST regular basis पे लाइव स्ट्रीम में पढ़ाई जाएगी। एक्स्ट्रा डाउट्स होंगे, एक्स्ट्रा you know material मिलेगा, तो वो आप जाके इनरोल कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं, इट्स योर चॉइस। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने तीनों टाइप की अनएम्प्लॉयमेंट पढ़ ली, समझ ली। अब हम बात करेंगे अनएम्प्लॉयमेंट के प्रभावों के बारे में, इफेक्ट्स के बारे में। तो अनएम्प्लॉयमेंट जो होता है वो इमोशनली एक अनएम्प्लॉयड पर्सन को भैया बहुत ड्रेन कर देता है। अगर किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के पास काम नहीं है, उसके घर वाले उसको ताने देंगे, उन वो खुद इतना परेशान हो जाएगा, डिप्रेशन में चला जाएगा अगर वो का, क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट इज what, जो काम करना चाहता है लेकिन मिल नहीं रहा, तो वो तो परेशान हो जाएगा, समझ रहे हो? वो तो परेशान हो जाएगा कि मैं ढूंढ रहा हूँ, मेरे से क्यों, मेरे में ऐसी क्या कमी है, ऐसे ऐसे थॉट्स आने लग जाएँगे। जैसे बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो एक्चुअली बहुत पढ़ाई करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, बहुत एफर्ट्स करते हैं, लेकिन उनके यू नो मार्क्स नहीं आ रहे होते, तो वो बहुत डिप्रेस, डीमोटिवेट हो जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होना लाइफ में कभी भी, कभी भी। अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो एंड स्टिल यू आर, पहली बात तो हंड्रेड परसेंट नहीं दे रहे हो, अगर आपके यू नो डिजायर्ड मार्क्स नहीं आ रहे, देन आप कहीं ना कहीं तो लैक कर रहे हो। लेकिन अगर आप दे रहे हो तो आपके मार्क्स भी आएंगे। आप नाइन्टी परसेंट दे रहे हो, आप कह रहे हो मैम मेरे फिर भी सत्तर आ रहे हैं, कोई बात नहीं, वेट, कंसंट्रेट, सब हो जाएगा। अरे यार हम किस लिए हैं, तुम्हारे लिए हैं हम। बस मैं कह रही हूँ ये जो प्लेटफॉर्म है हमारे टाइम पे क्यों नहीं था, क्योंकि यहाँ वो बच्चे भी पढ़ सकते हैं जिनके पास यू नो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है। वो ये नहीं बोल सकते कि हम पढ़ाई इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि हमारे पास गाइडेंस नहीं थी। ये प्लेटफॉर्म में बहुत गाइडेंस है, बहुत। इस चैनल से ये प-, समझ आ रहा है, इस चैनल से वो समझ आ रहा है। You have variety, you have choices, right? Okay, तो it can be financially and financially पैसों की तरह, इमोशनली इसकी फैमिली पे भी इफेक्ट डाल सकता है। इकलौता कमाने वाला है, वो काम नहीं कर रहा है, घर का खर्चा कैसे चलेगा, बच्चों की फीसें कैसे जाएंगी, माँ की दवाइयाँ कैसे आएंगी। A large number of unemployed people is ultimately a liability. Why? Because वो कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रही है जीडीपी में, टोटल इनकम में वो कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रही है। High rate of unemployment can also increase the crime rate. Crime rate भी बढ़ेगा, लोगों के पास पैसा नहीं होगा तो वो चोरी चकारी करेंगे, स्नैचिंग करेंगे, तो क्राइम रेट भी बढ़ जाएगा। क्लियर है बेटा? आपको अगर और भी कोई आ रहे हैं तो कमेंट्स में बताइए कि अनएम्प्लॉयड होने से क्या-क्या हो सकता है। What other effects can, uh, unemployment you know create, बताते रहिए। ओके, नाउ अगर अनएम्प्लॉयमेंट सिनेरियो देखें हम अलग-अलग सेक्टर्स में, तो एग्रीकल्चर में सबसे ज्यादा labour is infused, but GDP is coming from other two sectors. Reason is disguised unemployment, because in agriculture sector people seems to be employed but they are actually not employed. वो दिखते हैं काम करते हुए लेकिन वो होते नहीं। तो agriculture is still the largest employer. However, the percentage of people working in agriculture has declined. Yes, कम तो हुई है, सर्विस सेक्टर बूम कर रहा है ना। सो, आप मुझे कमेंट्स में बताइए आप क्या-क्या बनना चाहते हैं, बताइए। चलिए अभी जज कर लेते हैं कि आप बड़े होके क्या बनना चाहते हैं, बताइए। हाँ, teacher, doctor, engineer, air hostess और, और सॉफ्टवेयर डेवलपर, आईएएस।
देखिए आप लोगों को एक दूसरे के कमेंट्स तो दिख रहे होंगे, कोई डॉक्टर कह रहा है, कोई इंजीनियर कह रहा है, कोई सॉफ्टवेयर डेवलपर कह रहा है, कोई एयर होस्टेस कह रही है, कोई नर्स कह रही है। ये सभी क्या है? All of these are service sector. Nobody has written I will become a farmer. Nobody. This is what is said here कि एग्रीकल्चर सेक्टर से डिक्लाइन तो कर रहा है, लेकिन still people are more employed. Due to the fact that agriculture is the largest employer, the problem of seasonal and hidden unemployment is quite high in India. The secondary and tertiary sector have failed to generate employment in enough numbers, क्योंकि यार वो educated unemployment. In the secondary sector, small scale sector is more labor intensive, जिसकी वजह से वो एम्प्लॉयमेंट तो दे पाता है लार्ज नंबर को। In recent years, the IT sector has produced more opportunities for the technically qualified people. यार मैं तो अब ये कह रही हूँ कि पहले तो पढ़ाई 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 इतनी इंपॉर्टेंट थी, लेकिन आज मार्केट में इतनी ऐसी जॉब्स हैं जो पढ़ाई के बिना भी मिल रही है। You can become a content creator, you can become a content writer, you can become an editor, you can become a PPT maker, you can become a notes writer. A lot of jobs in my edtech only. इस एडटेक में इतना काम है जो एडुकेशनली बैकग्राउंड के नहीं है उनके लिए भी। We need editors, we need PPT makers, we need test makers, we need handwritten notes के लिए, we need persons, and there is a lot of employment, right? तो अभी एजुकेशन से ऊपर उठ के भी बहुत सारे जॉब्स आ गए हैं, तुम टीचर डॉक्टर पे ही लगे रहना। तो ये पूरा चैप्टर आपका एक्चुअली में खत्म हो गया है, यानी कि सारी चीजें मैंने कवर करवा दी हैं। चल अभी कुछ पॉइंट्स टू रिमेंबर लेके आई हूँ, क्विक रिवाइज करेंगे। कुछ ऐसी बातें जो आपको दिमाग में रखनी है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज वो एक्टिविटीज होती है जहाँ पे हम इनकम जनरेट करते हैं और ये कुछ वैल्यू रखती है नेशन के लिए। Disguise, it happens when the number of persons employed in a particular sector more than what is required. This is the definition. ये एक्स्ट्रा पर्सन अगर निक-, हटा दिए जाएं तो आउटपुट पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। Educated employment, it occurs when people formal education up to some minimum standard, generally up to secondary school, fail to find a productive job. Definition है। Gross GNP refers to the sum total of money value of all goods and services जो पूरी इकोनॉमी में बनते हैं। मार्केट एक्टिविटी जहां मनी इन्वॉल्व होती है, मार्केट में बेचने के लिए आप कर रहे हो, non market job self consumption के लिए प्रोडक्शन कर रहे हो।
Own account production, the product produced asset is not sold in the market and is produced for self consumption. जैसे कि एक हाउस आप बनाते हो, अपने लिए बनाते हो। Primary sector everybody knows now, secondary and tertiary. तो these all are definitions, these all are definitions. Unemployment, vicious cycle कि भैया एक बैड इवेंट जो होगा वो बैड रिजल्ट्स देगा। एक अनएडुकेटेड पर्सन जो होगा, एक अनएडुकेटेड पीपल जो होगा, वो अपने बच्चे में एडुकेशन में नहीं, अ, you know invest करेगा। तो one bad event results in another negative event which in turn perpetuates the first event and so on. It becomes difficult to identify which is the cause and which is the effect of the cycle. Definition नहीं आती एग्जाम में जनरली। अब आते हैं वन मार्कर्स, तो उस पे फोकस करना है। Virtuous cycle, one good event <coughs> leading to another. This in turn further promotes the pos- first positive event, which in turn once again promotes the seasonal positive activity. तो ये positive, ये good cycle है. Positive event results in positive results. Okay, is everything clear? If any doubt, please ask in comment section. कोई भी अगर डाउट है तो प्लीज अपने कमेंट्स मेरे कमेंट सेक्शन में भर दीजिए अपने doubts. I am here to help you, I am happy to help you. वो लिखते रहिए आप, वो ज़रूर आपको रिप्लाई आएगा। लेकिन प्लीज़ लाइव चैट पे ना लिख के, आप लाइव चैट पे लिखोगे तो वो डिसअपियर हो जाएंगे। आप एक्चुअल चैट पे लिखा करो, ठीक है, क्योंकि रिकॉर्डेड वर्जन है। रिकॉर्डेड वर्जन में लाइव चैट नहीं दिखती है, जहाँ एक्चुअल कमेंट सेक्शन है वहाँ लिखिएगा अपने डाउट्स। ओके, तो सबसे पहला question, what do you understand by people as a resource? तो people as a resource is a term that means how the population can be an asset and not a liability. It's a way of referring to the working class of society in terms of their existing productive skills and abilities. एक ह्यूमन, ह्यूमन कैपिटल तब बनता है जब उसमें एजुकेशन आती है, जब उसकी हेल्थ अच्छी होती है, ट्रेनिंग दी जाती है। Education and health also help human beings to be an asset to the economy. इसीलिए एक people as a resource यानी कि एक ह्यूमन कैपिटल तब बनती है जब वो वर्किंग होती है, वर्किंग पॉपुलेशन होती है। How is human resource different from another resources like land and physical capital, right? What a good question. कि human resource land and physical capital से कैसे अलग है? बेटा जी, ह्यूमन नहीं होगा तो ये एसेट्स नहीं चल पाएंगे, टेक्नोलॉजी कैसे वर्क करेगी? तो human capital is very important. Human resources are different from other resources like land and physical capital because human beings can use other resources to give out production output. However, resources like land and physical capital are dependent on human.
जमीन का क्या करोगे अगर इंसान उसे यूज ही नहीं करेगा, है ना। What is the role of education in human capital? Education क्या रोल प्ले करता है बेटा? एजुकेशन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन में। एक एडुकेटेड ह्यूमन जो होगा वो एक असेट होगा इकोनॉमी के लिए। सेम आप हेल्थ में भी लिखोगे, एजुकेशन जो होगी वो एक इंडिविजुअल को एक बेटर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज यूज करने में हेल्प करेगा, वो कंट्रीब्यूट करेगा एनवायरनमेंट में, गवर्नमेंट में, लोगों में, इलिटरेट पॉपुलेशन में भी। प्रोडक्टिविटी बढ़ाएगा, quality and quantity of population will be improve because being educated can help the economic status of an individual, यानी कि पैसा जेब में बढ़ेगा और जिससे सीधा सीधा फायदा होगा सोसाइटी को। An educated person is also aware of health and hygiene, और इसीलिए वो एक लाइबिलिटी ना बल्कि बल्कि एक असेट कहलाएगा। अदर क्वेश्चन, हेल्थ क्या रोल प्ले करती है? तो हेल्थ भी बेटा जी, एक हेल्दी पर्सन जो होगा वो बेटर इम्यूनिटी होगी, वो लड़ पाएगा सारी बीमारियों से। Being healthy will also increase the overall outcome of an individual. The health of an individual is directly proportional to the work he does. Yes, if a person is healthy, then he will work more. If a person is unhealthy, उसे बैठे रहने का, सुस्ती रहेगी, सोता रहेगा, कुछ नहीं करेगा, बैठा रहेगा, तो वो अनहेल्दी कहलाएगा। The above mentioned points prove that if better healthcare measures are taken up and an individual in a country becomes more healthy, the human capital and productivity will also increase. अगर एक पर्सन हेल्दी होगा तो इन शॉर्ट पूरी इकोनॉमी इंप्रूव करेगी बेटा, ठीक है। Yes, keep on writing the doubts. Okay, next question, what part does health play in the individual's working life? तो if an individual is healthy, then they may be able to give a better outcome in terms of their work lives. Of course यार सेम है कि एक healthy person in comparison to unhealthy person will work more, will contribute towards GDP more, will be more effective to the economy and will be an asset. Okay, various activities जो आती हैं अलग-अलग सेक्टर्स में। What is the difference between economic activities and non-economic activities? Economic activities are those activities which contribute in the environment. That is, मैं पढ़ा रही हूँ आप लोगों को, बच्चों को मेरे ऑफलाइन में, वो मेरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज है। लेकिन मैं घर आके अपनी बेटी को, अपने बेटे को पढ़ाऊंगी, घर के बच्चों को पढ़ाऊंगी, तो वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज है। विमेन को कम क्यों पे किया जाता है? कहा जाता है कि विमेन जो है वो physically are not that strong जैसे कि एक मेल होता है। ये स्पेशली होता है लेबर फैक्ट फैक्टर्स में आके तो the wage distribution among men and women has been a major concern for the society. Women are mostly paid less than man, and major reason for this is the merged education qualification of women. Women वैसे भी कम पढ़ी लिखी होती है, लिटरेसी रेट तो women का कम है। They are employed in sectors which do not provide them with proper maternity leaves, child care benefits. यानी कि एक बच्चा, अगर एक, एक औरत का बच्चा है वो काम पे जाए तो अगर उसके बच्चों के लिए कुछ फैसिलिटीज हो तो वो काम कर सकती है, लेकिन होती ही नहीं है। मेटर्निटी लीव्स का मतलब जब वो प्रेग्नेंट होती है तो उसको छुट्टियाँ दी जाए। And other provisions are also responsible for managing the household work, hence they are paid less than a man. Skill is another reason why wages for women are less than for men. ये बेटा पॉइंट्स में लिखना है आपको, ये मेरी गलती है, मैं पैराग्राफ में लेके आई हूँ, आप इसको पॉइंट्स में, जहाँ वो आ रहा है फुल स्टॉप, वहाँ से अगला point. Men are considered more skill in comparison to women, क्योंकि यार उनको बाहर निकलने दिया जाता है, उनको ज़्यादा एक्सप्लोर करने दिया जाता है शुरुआत से ही। How will you explain the term unemployment, अभी समझाइए आज की क्लास में ही। डिस्गाइज और सीजनल में डिफरेंस भी बता दिया और एडुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में भी बता दिया। आपको क्या लगता है कि किस सेक्टर में सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो सकती है? तो बेटा जी it's service sector, agriculture sector के बारे में वैसे आप सारा बताएँगे कि सबसे ज़्यादा है, लेकिन अब डिक्लाइन कर रहा है और सर्विस सेक्टर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। ओके, अगला क्वेश्चन है आप दो, आप लोगों के मतलब का कि भैया आप बताइए कुछ ऐसे मेजर्स जहाँ पे एजुकेशन सिस्टम जो है वो एडुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में, जहाँ पे ऐसी एजुकेशन सब्जेक्ट लेके आए जाएँ, पहली बात तो लोगों को, बच्चों को चॉइस दी जाए कि वो एक्चुअली क्या बनना चाहते हैं, वो अर्ली एज से वो पढ़ना शुरू कर दें। हमारे यहाँ टेंथ तक सारे सब्जेक्ट पढ़ाते हैं, इलेवन ट्वेल्थ में जाके स्ट्रीम देते हैं, और स्ट्रीम भी ऐसी दी जाती है। फॉर एग्जाम्पल मैं कॉमर्स से हूँ, मैंने अकाउंट्स पढ़ी है, अगर मैं सीए बन रही होती तो ये अकाउंट्स कहीं काम नहीं आती, कहीं काम नहीं आती, क्योंकि ऑन पेपर डब्बे नहीं बन, बनाता है सीए, वो कंप्यूटर पे काम करता है। तो ये चीज़ें हमारे एजुकेशन सिस्टम में बेटर होनी चाहिए। साथ ही साथ ऐसे सब्जेक्ट्स आने चाहिए जहाँ एक पर्टिकुलर पर्सन क्या कर सके, प्रैक्टिकली उन चीज़ों को कर सके, ताकि वो सीधा ट्वेल्थ के बाद भी कोई जॉब तो कर सके जिससे वो दस बारह हज़ार रुपये महीना कमा सके, क्योंकि हर एक के माँ बाप के पास इतना पैसा नहीं होता कि उनको इन्वेस्ट करे और भी वो। Which capital would you consider the best? Land, labor, physical capital और human capital? Obviously human capital, क्योंकि इसके बिना बाकी सारी कैपिटल्स का कोई वजूद नहीं है।
तो इसी के साथ हमारा ये complete chapter of people as a resource भी होता है खत्म। I hope आपको ये पूरा लेक्चर क्लियर हो गया होगा बेटा। ऑल्सो कीप प्रिपेयरिंग। अब यूट्यूब पे इस साल मैं लेक्चर्स पांच डाल चुकी, पांच चैप्टर्स मैं करवा चुकी हूँ। Story of village Palampur, French revolution, India size and location, what is democracy, why democracy, and now people as a resource. तो बेटा जी पूरे ये पांच चैप्टर्स आपको अच्छे से अब आते होने चाहिए। जो मुझसे पढ़ रहा है, जो मेरा बच्चा है, वो तो ये पांच चैप्टर्स अच्छे से जानता होना चाहिए। बेटा आपको पता है मैंने शुरू में ही बोल दिया था कि एक टीचर चुन लो और उसके साथ एंड तक रहो, यही आपको बेनिफिट देगा। यही चीज आप देख लेना, क्योंकि आप अगर अलग अलग जगह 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 जाओगे, कहीं पे भी चुन लो, लेकिन एक जगह चुन लो। क्यों? क्योंकि आप एक सिस्टम, मेरा तरीका अलग है, मैं ऐसे पढ़ा रही हूँ, कोई कैसे पढ़ा रहा है, कोई कैसे पढ़ा रहा है, तो अलग अलग हो, ठीक है। चलिए, I hope आपको ये आज का पूरा लेक्चर क्लियर हो गया होगा people as a resource का। See you all in the next chapter now. और हाँ, कमेंट्स में जरूर बता देना नेक्स्ट चैप्टर कौन सा चाहिए। मैं फर्स्ट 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 सबका करा चुकी हूँ, अब मैं सेकंड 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 पे ही चलने लगी हूँ, लेकिन आप मुझे बता दीजिएगा कि नेक्स्ट चैप्टर आप कौन सा चाहते हैं, वही शुरू करा दिया जाएगा, वही आपको पढ़ा दिया जाएगा कमेंट्स में, जो भी मेजोरिटी में जीतेगा, ठीक है। तो see you all in the next chapter. Bye bye मेरे बच्चों।